एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बुलेटिन में। सबसे पहले बात करेंगे भोपाल की, जहां रामलला के दर्शन करेगा एमपी मंत्रिमंडल। आज मंत्रिमंडल के सदस्य पत्नी के साथ अयोध्या जाएंगे, रामलला के दर्शन सभी करेंगे। तो सीएम मोहन यादव के नेतृत्व में सभी रवाना आज होंगे। कैबिनेट की बैठक होगी और बैठक के बाद अयोध्या के लिए सभी कैबिनेट मंत्री रवाना हो जाएंगे। तो विशेष विमान से अयोध्या के लिए सभी रवाना होंगे। दोपहर एक बजकर पचपन मिनट पर रामलला के दर्शन करेंगे। तो आज पूरी कैबिनेट भगवा रंग में नजर आएगी, राममय होते हुए नजर आएगी। हमने देखा 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई, उसके बाद से ही लगातार हम देख रहे थे कि जारी है सिलसिला लोगों के पहुंचने का। और चलिए सीधा रुख करेंगे, हमारे संवाददाता रंजना लाइव जुड़ गई है हमारे साथ, उनके साथ वित्त मंत्री मौजूद है। रंजना, ओवर टू you. आज कैबिनेट जिस तरीके से पहुंचने वाली है पूरी मध्य प्रदेश की रामलला के दर्शन के लिए, कितने उत्साहित है सब?
जी जी प्रशंसा, बिल्कुल आज जो मोहन कैबिनेट है वो अयोध्या पहुंचने जा रही है और इस वक्त हमारे साथ डिप्टी सीएम है जगदीश देवड़ा, उन्हीं से बात करेंगे। सर, आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि आज आप मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, आप और तमाम जो कैबिनेट है वो रामलला के दर्शन करने जा रही है।
जिस स्थान पर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का जन्म हुआ और जो संकल्प था कि वहां पर भव्य मंदिर बनाएंगे, तो यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भव्य मंदिर भी बन चुका है और प्राण प्रतिष्ठा भी यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की उपस्थिति में प्राण प्रतिष्ठा भी हुई। पूरे देश ने दीपावली मनाई, खुशियां मनाई, दीप दीप लगाए, आतिशबाजियां हुई। उसी स्थान पर मध्य प्रदेश का मंत्रिमंडल या डॉक्टर मोहन यादव जी के नेतृत्व में जा रहा है और परिवार सहित जा रहा है। तो हम जाकर के प्रार्थना करेंगे कि भाई पूरे प्रदेश में खुशहाली रहे, सब लोग स्वस्थ रहे, समृद्ध हो और पूरे देश में फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने और यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी फिर प्रधानमंत्री बनकर के बैठे।
पूरा देश राममय हुआ था जब प्राण प्रतिष्ठा हुई थी और एक बार आज फिर आप लोग पूरी तरह से राममय नजर आएंगे। और
राममय तो रहेगा ही पूरा देश, राम का ही देश है, राम का ही परिवेश है, सब कुछ राम का है और अपन सब राम के हैं। हम तो आपको भी बोल रहे हैं कि आप सब लोग भी जाइए, दर्शन करिए। Thank you.
ठीक है, तो ये हमारे साथ उप मुख्यमंत्री हैं जगदीश देवड़ा जी, जो ये कह रहे हैं कि पूरा देश राम का है और राममय ही है और राम से प्रार्थना यही रहेगी कि इसी तरह से जो खुशहाली समृद्धि है वो देश में बनी रहे। प्रशंसा।
बिल्कुल, और सभी उत्साहित है, रामलला के दर्शन आज करेंगे। लेकिन चलिए अब आपको सीधे लिए चलते हैं अयोध्या, जहां पर हमारे संवाददाता पीयूष पारे मौजूद है। पीयूष, आपका मैं रुख करना चाहूंगी, जिस तरीके से मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट आज राममय नजर आएगी, अयोध्या पहुंचेगी, रामलला के दर्शन करेगी, वहां पर किस तरीके की तैयारियां क्या नजर आए, जरा तस्वीरें दिखाइए।
देखिए, अगर बात करें तो आज बहुत महत्वपूर्ण दिन है। डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री जो है उनके नेतृत्व में आज पूरी कैबिनेट अयोध्या पहुंच रही है। रामलला के दर्शन यहाँ पर किए जाएंगे और उसके साथ में जो है वो भगवान का विशेष जो है वो यहाँ पर दर्शन करने के लिए पूरी कैबिनेट पहुंच रही है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस तरीके से अलग-अलग राज्यों से जो तमाम जो है वो सरकारें यहाँ पर पहुँच रही हैं, भगवान रामलला का जब से प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव हुआ है उसके बाद से लगातार यहाँ पर लोगों के आने का सिलसिला जारी है और पूरी तरीके से हम लोग देखें तो राममय इस वक्त ये अयोध्या नगरी नजर आ रही है। लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह कि तकरीबन दो बजे यहाँ पर ये पूरा जो विशेष विमान है वो अयोध्या पर पहुंचेगा। पहले जो नवनिर्मित अयोध्या एयरपोर्ट है वहां पर ये पूरा जो कैबिनेट है वो पहुंचने के बाद में सीधे तौर पर भगवान राम के दर्शन के लिए रामलला मंदिर के लिए पहुंचेंगे और उसके बाद में यहीं पर एक विशेष भोज का आयोजन भी योगी सरकार के जो है वो द्वारा किया गया है, जहां पर भोजन पर प्रसादी ग्रहण के बाद में जो है वो चर्चा की जाएगी।
जी बिल्कुल पीयूष, लेकिन जरा तस्वीरें भी दिखाइए, पीछे किस तरीके से नजारा देखने को मिल रहा है, क्या कुछ तैयारियां हैं?
लेकिन एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि देखिए, अगर बात करें तो अयोध्या नगरी है और आप देखें पूरी तरफ जो है वो इस वक्त हम कार सेवकपुरम में मौजूद है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण केंद्र माना जाता है। अगर बात की जाए तो ये आप पढ़ सकते हैं कि श्री महंत रविंद्रपुरी जी महाराज अध्यक्ष अखाड़ा परिषद मां मनसा देवी ट्रस्ट की तरफ से जो ये एक विशेष तौर पर एक ताला यहाँ पर लाया गया था वो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। सत्य सत्यप्रकाश शर्मा जी ने इसे बनाया था। लेकिन आप पीछे देखें, ये रामलला की जो है वो विशेष तौर पर अयोध्या का जो मंदिर है, खास तौर पर हम लोग बात करें तो चारों तरफ आपको कार सेवकपुरम में भगवान राम के जो है वो जीवन से जुड़ी हुई ये तमाम चित्रण मिल जाएगा। और आज इस पूरे रामलला मंदिर में और अयोध्या को निहारने के लिए जब कैबिनेट यहाँ पर पहुंचेगी तो एक अलग नज़ारा होगा। लेकिन एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार एक धर्मशाला का निर्माण करवाने जा रही है, एक आश्रय स्थल का निर्माण करवाने की तैयारी में है। उसको लेकर आज यहाँ पर ज़मीनें भी देखी जाएगी, यानी कि उसको लेकर भी चर्चा की जा सकती है। और आप देखें कि ये विशेष तौर पर जो कार सेवकपुरम है, यानी विश्व हिंदू परिषद का जो यहाँ का कार्यालय है, वो भी यहाँ पर पूरी तरीके से हम लोग बात करें तो तमाम जो व्यवस्थाओं को लेकर जो है वो पूरी अपनी बड़ी भूमिका रखता है।
जी
तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि अब इंतज़ार है मध्य प्रदेश के तमाम जो कैबिनेट मंत्री यहाँ पर पहुँच रहे हैं, तो ये कहा जा सकता है कि आज का दिन मध्य प्रदेश कैबिनेट के लिए महत्वपूर्ण है। और क्या कुछ ये जो ट्रस्ट को लेकर जो चर्चा हो रही धर्मशाला को लेकर, उसका प्रारूप क्या होगा, उस पर भी आज बहुत कुछ चर्चा है भी इस कैबिनेट के जरिए।
जी बिल्कुल, और पूरी मध्य प्रदेश कैबिनेट राममय होती हुई नजर आएगी, राम की भक्ति में सभी डूबे हुए नजर आ जाएंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। और चलिए।